हलो दोस्तो आज हम इस वीडियो में आरिवेदिक तरिके से लखुए के उपचार के बारें बताएंगे लखुए की बिमारी आजकल काफी सुनने को मिलती है किसी की पूरी बाड़ी पेरालिसिस का सिकार हो जाती है तो किसी की आदी बाड़ी इस बीमारी की सपेट में आ जाती है कुछ लोगों के शरीर के किसी विशेश अंको भी पैरारीलिसिस हो जाता है अधिक टेंसल लेने या अचानब कोई सदमा लेने से वेक्ती पैरालिसिस का सिकार हो जाता है क्योंकि जब अचानव कोई बड़ी घटना हो जाए ये दिमाग पर इसका असर हो जाता है जिसकी वज़े से तंत्री का तंतर नस्ट हो जाता है लकवे काईलाज आयर्वेदिक द्वायों से भी किया जा सकता है केवल जुरूरत है तो एक केक करके इस रोक कारण और उपचार को समझने की लो फिर जानते हैं कैसे आयर्वेदिक तरीके से इस काईलाज किया जा सकता है नमबर एक भाब सनान एक अन्य उपाय के उनसार लकवा रोग चेपिडित व्यक्ति को परति दिन भाब सनान कराना चाहिए सनान के बाद उसे गरम गीदी चादर से वह अपने शरीर के रोकर्स भाग को यानि कि जिश भाग को लकवा हुआ के वह उसी भाग को डखना चाहि उसके रोगर्स भाग पर दूप पड़ना बेज जुरूरी है नमबर दो नीमबू पानी का एनिमा लकवा रोग को दूर करने का एक और इलाज मोजुद है जो पूर्ण रूप से प्राकर्तिक है इसके अमसार पिडित रोगी के प्रति दिन नीमबू पानी का एनिमा लेकर प भाएक होता है नमबर तीन गरम चीजों का सेवन लकवा रोग से प्रित व्यक्ति यह दिवा है बहुत कमजोर है तो रोगी को गरम चीजों का अधिक सेवन नहीं करना चाहिए इससे उसे रोग से लड़ने के सकती मिलेगी लेकिन पैरालिसिस के जिन रोगियों को उच रक् पर गिल्ली मिटी का लेव करना चाहिए यदि रोजाना ना हो सके तो एक दिन छोड़कर यह उपाया जुरूर करना चाहिए उसके बाद रोगी को कटी सनान कराना चाहिए यदि यह इलाज प्रति दिन किया जाए तो कुछी दिनों में लकवा रोग ठीक हो साता है लकवा रोग से पिडित रोगी को शुरिये तप्त पीले रंग की बोतल का ठंडा पानी दिन में कम से कम आदा कप चार पांच बार पीना चाहिए यह लकवे से प्रभाई तंग पर कुछी देर के लिए लाल रंग का प्रकास डालना चाहिए और उस पर गरम या ठंडी शिकाई करन से रोगी का लकवा रोग कुछी दिनों में ठीक हो जा सकता है नमबर पांच पकावा ने खाए लकवा रोगी को यह विजाना बोज गुरूरी है रोगी को बाहर का तलाब उना नहीं खाना चाहिए इसके एलावा जब तक उसका उखचार चल रहा है और ईलाज में कोई उं नश्ट हुआ है तो रोग के बढ़ने की संभावना बनी रहती है इसलिए उप्चार के दोरान रोगी के दिमाग को किसी परकार की कोई चोट ना पूंचे इस बात का खास ख्याल रखना जाना चाहिए रोगी को किसी परकार का कोई मानसिक तनाव ना हो पाए यह भी ध्यान रखें यह दिवाय मानसिक रूप से सबस्थ होगा तो जल्दी उसको ठीक होने की समामना बनी रहेगी नहीं तो उपरोक्त बताए सभी उपाए एक के बाद एक ऐसे फल होते चले जाएंगे इस वीडियो में बस इतना ही आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दी देजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक पहुंचके धन्यवाद